हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, मैं हूं Om Dwivedi, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS Hindi के इस प्लेटफॉर्म पे और स्वागत है आपका हमारी MCQ सीरीज जिसका नाम है mission ias Pre 2024, जिसके तहत हमने प्री जो कि पहली सीढ़ी है और सबसे इंपॉर्टेंट सीढ़ी है उसको टारगेट किया है। और अभी हम कुछ क्वेश्चंस लगाते हैं। इसका तरीका जो नए बच्चे हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ। पेपर पेन लेकर के बैठिए। अगर आप इस सीरीज़ का सही इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको पेपर पेन के साथ बैठना है और फिर उसके बाद अपना आंसर लिखना है। मैं एक्सप्लेनेशन दूंगा और फिर उस एक्सप्लेनेशन के हिसाब से आपको अपना आंसर सही या गलत का निशान लगाना है। और अगर कोई ऐसा पॉइंट मिलता है जो आपको नहीं पता है तो वो वहाँ पे साथ-साथ लिख लेना है, ठीक है। तो ये इसका सही तरीका होता है। और इस सीरीज़ को हम 23 सितंबर से चला रहे हैं और ये मई तक चलने वाली सीरीज़ है। जब तक आपका प्री का एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक ये सीरीज़ चलेगी। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप डेली बेसिस पर मेरे साथ इसमें जुड़ेंगे, मेरे साथ इस सीरीज़ को सॉल्व करेंगे, तो सितंबर आपका जो दिसंबर जनवरी आते आते आप प्री में कंफर्टेबल हो जाएंगे। तो वो टाइम जब आप सबसे ज़्यादा प्रेशर में होते हैं उस टाइम आप प्री में कंफर्टेबल हो चुके होंगे। तो इसको में आप रेगुलर बने रहिएगा, ठीक है। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्या है भाई, पहला क्वेश्चन पढ़िए। पहला क्वेश्चन है आपका, हाँ, हड़प्पा संस्कृति के लोग पत्थर, कांसे और लोहे के औजारों का उपयोग करते थे। दूसरा, इस संस्कृति के लोगों ने सबसे पहले कपास का कपास का उत्पादन किया। उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य हैं, बताइए, बताइए जल्दी इसका आंसर बताइए, क्या है इसका आंसर, इसका आंसर क्या है जल्दी बताइए। देखिए, हड़प्पा संस्कृति के लोग पत्थर, कांसे और लोहे के औजारों का उपयोग करते थे, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर ये शब्द लिखा हुआ है लोहे का, है ना। और आपको पता है हड़प्पा कालीन संस्कृति को क्या कहते हैं, कांस्य युगीन कहते हैं, है ना, ब्रॉन्ज एज टाइम का बोला जाता है इसको, है ना। तो यानी कि यहाँ पर अगर आप कहेंगे कि ब्रॉन्ज किससे मिलकर के बनता है, कॉपर और टिन से मिलकर के, है ना। तो कॉपर और टिन से क्योंकि ये मिलके बन रहा है तो ये तो कहा जा सकता है कि कॉपर और टिन का इस्तेमाल करते थे, लेकिन लोहा शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। यहाँ तो साफ साफ ही लिखा है कि पत्थर का इस्तेमाल करते थे, बिल्कुल सही है, है ना। और कांसे का इस्तेमाल करते थे मतलब ब्रॉन्ज का इस्तेमाल करते थे, ये बात भी सही है। तो ये गलत हो गया स्टेटमेंट, है ना, लोहे की वजह से। इस संस्कृति के लोगों ने सबसे पहले कपास का उत्पादन किया, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। क्यों? इसको आ, आप अगर यूनानियों की बात करेंगे तो इसको क्या कहते थे, सिंडन बोलते थे, है ना, सिंडन। और सिंडन शब्द है जो वो सिंधु से ही निकला हुआ शब्द है। तो फिर ये वाला स्टेटमेंट आपका सही हो जाएगा, पहला गलत दूसरा सही, आंसर हो जाएगा इसका बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। देखिए, दीवाने खास निजी सभाएं होती थी, यहाँ गोपनीय मुद्दों पर चर्चा की जाती थी, जबकि दीवाने आम एक सार्वजनिक सभा भवन था, ठीक है। दूसरा देखें, झरोखा दर्शन प्रथा है जो, इसकी शुरुआत किसने की थी? जहांगीर ने इसकी शुरुआत की थी। बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट है जो वो सही है, बताइए। देखिए, दीवाने खास इस शब्द से ही पकड़ लीजिए, खास है ना, खास से वर्ड से ही समझ में आ रहा है, नॉर्थ इंडियंस को तो समझ ही आ रहा है कि खास शब्द का मतलब हुआ कुछ पर्सनल, है ना। तो निजी सभाएं हैं तो यानी कि बिल्कुल सही बात कह रहा है, है ना। और यहाँ पर कुछ गोपनीय मुद्दों पर चर्चा की जाती थी, ये पार्ट भी सही है। जबकि दीवाने आम, आम मतलब नॉर्मल, है ना, आम मतलब कि सबके लिए ओपन है जो चीज, ठीक है। तो आम एक सार्वजनिक सभा भवन था, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। झरोखा दर्शन प्रथा की शुरुआत जहांगीर के समय में नहीं हुई थी, ये शुरुआत हुई थी अकबर के समय में। किसके समय में? अकबर। क्या है झरोखा दर्शन प्रथा? देखिए, बालकनी में जो राजा थे वो आ जाते थे, बादशाह जब बालकनी में आते थे, ये एक तरीका था जो face to face direct communication का एक तरीका था, किससे? जो आम जनता है उसके थ्रू, है ना। तो बालकनी में आकर के आम जनता से डायरेक्ट कांटेक्ट करने का एक तरीका था, जिसको क्या कहते हैं? झरोखा दर्शन प्रथा। याद रखिएगा, अकबर के टाइम पे शुरू हुई थी, औरंगजेब ने खत्म कर दिया था, है ना, क्योंकि ये प्रथा है जो वो बहुत सारे मुस्लिम्स थे उन्होंने इसका अपोज भी किया था, लेकिन अकबर ने चलने दिया। फिर उसके बाद चलती रही और फिर औरंगजेब के टाइम पर आकर के ये प्रथा को उसने खत्म कर दिया, ठीक है। ये भी ध्यान रखिएगा, अकबर ने स्टार्ट किया और औरंगजेब ने खत्म किया। तो यहाँ पर दूसरा गलत हुआ, पहला सही हुआ, आंसर हो जाएगा इसका ए, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा कोलकाता के टाउन हॉल में की गई। बंगाल विभाजन के विरोध में बंगाल में चलाए गए आंदोलन का नेतृत्व सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र जैसे उग्र राष्ट्रवादी नेताओं ने किया। उपर्युक्त में से कौन से कथन है जो सत्य हैं, बताइए, बताइए। देखिए, पहला स्टेटमेंट ध्यान से पढ़िए। बंगाल विभाजन कब हुआ है? बंगाल विभाजन 1905 में हुआ है, ठीक है, 1905। बंगाल विभाजन 1905। कौन था उस टाइम पे आपका, अंग्रेजों की तरफ से कौन था उस टाइम पे? 1905 की बात कर रहे हैं तो आपका लॉर्ड कर्जन है ना, कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन है ना, उस टाइम पे वाइसरॉय कौन होगा? लॉर्ड कर्जन। उसके बाद सुनिए, बंगाल विभाजन 1905 में हुआ और फिर जाकर के उसका बहुत ज्यादा अपोज हुआ, और क्योंकि इतना ज्यादा अपोज हुआ तो फिर उसके बाद जॉर्ज पंचम है ना, ये जब भारत आए तो काफी ज्यादा इसका विरोध किया गया। और क्यों किया गया था, जो ये आपको पता होना चाहिए कि बंगाल विभाजन किया क्यों गया था। ये इसलिए किया गया था क्योंकि उस वक्त जो बंगाल था वो एक सेंटर हुआ करता था, बुद्धिजीवियों का एक तरह से आप मान लीजिए कि सेंटर हुआ करता था और वहीं से जो राष्ट्रवादी नीतियां हैं या राष्ट्रवादी चीजें जो प्रक्रिया हैं वो सारी वहीं से स्टार्ट होती थी। तो इस वजह से बंगाल को विभाजन करने का सोचा गया। हालांकि इसका रीजन अलग दिया गया, अगर ऑफिशियल रीजन की बात करेंगे तो वहां पर यह कहा गया था कि एडमिनिस्ट्रेशन है जो वो बंगाल का बहुत बड़ा है, इतना बड़ा बंगाल है जो वो एक बार में मतलब एक साथ संभालना बड़ा मुश्किल है, इसलिए इसके दो हिस्से किए जा रहे हैं। ये ऑफिशियली कहा गया था, लेकिन सच्चाई कुछ और थी। वहां पर क्या है कि इसको हिंदू मुस्लिम के नाम पर इसको बांटा गया था, है ना, दो पार्ट इसमें कर दिए गए थे। तो 1905 में ये घटना हुई और फिर 1911 में इसका विभाजन हुआ। ये बात बिल्कुल सही है, ठीक, याद रखिएगा। 1911 में ये बात इसको रद्द कर दिया गया। लेकिन जब रद्द किया गया था तो कहाँ पर किया गया था? दिल्ली दरबार आयोजित किया गया था, याद होगा आपको, है ना। दिल्ली दरबार 1911 में आयोजित किया गया था, ना कि कलकत्ता के टाउन हॉल में। तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, याद रखिएगा, दिल्ली दरबार, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, बंगाल विभाजन के विरोध में बंगाल में चलाए गए आंदोलन का नेतृत्व सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र, बिल्कुल सही है, है ना। कृष्ण कुमार, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र जैसे उग्रवादी, उग्र राष्ट्रवादी थे ये? नहीं, ये उग्र राष्ट्रवादी नहीं थे, ये तो नरमपंथी के लोग थे, है ना। हालांकि हालांकि इसमें अगर आप बात कहेंगे कि बंगाल विभाजन में शुरुआत इन्होंने करी, नरमपंथियों ने शुरुआत करी, कौन? सुरेंद्रनाथ बनर्जी और कृष्ण कुमार मित्र जैसे लोगों ने, जो नरमपंथी पंथी दल के थे, उन्होंने शुरुआत करी, लेकिन बाद में उग्र राष्ट्रवादियों का भी समर्थन मिला था इसको, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। हालांकि ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि ये इनको उग्र रा-, राष्ट्रवादी नेता की श्रेणी में रख रहा है, ठीक है। तो दोनों ही गलत हो गए, क्या हो गया? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। बताइए कितने लोगों ने सही किया इसका आंसर, जल्दी बताइए। अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु पर सांडर्स की हत्या का मुकदमा चलाया गया। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में दिल्ली में राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी और सचिंद्र नाथ सान्याल द्वारा की गई थी। उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य हैं? बताइए कौन से कथन सत्य हैं। अगर ये सेशन पसंद आ रहा है तो सबसे पहले क्या करना होता है? लाइक करना होता है। ये बार बार क्यों कहना पड़ता है, है ना। ये आपको लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना है। क्यों? क्योंकि मुझे इस वक्त आपका सपोर्ट चाहिए और जैसा सपोर्ट आप लोग बनाए हैं वैसा आप बनाए रखें, प्लस ज़्यादा से ज़्यादा इसमें लोगों को जोड़ें, है ना। अपनी रीच को जब हम बढ़ाएंगे तभी इस सीरीज़ का प्रॉपर फ़ायदा आप उठा पाएंगे, ठीक है। हमारी रीच इसमें ज़्यादा होनी चाहिए, अभी जितनी है उससे काफ़ी ज़्यादा चाहिए मुझे, तो इसके लिए आप इसको प्लीज़ शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करना है, ठीक है। चलिए, उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य हैं बताएंगे आप। देखिए, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, है ना, इनको फांसी हुई थी, लेकिन सांडर्स की हत्या के मामले में नहीं हुई थी, इनको हुई थी लाहौर षड्यंत्र केस की वजह से, ठीक है। इन पर जो मुकदमा चलाया था वो लाहौर षड्यंत्र केस का, केस का मुकदमा जो है वो चलाया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज का। और इनको जो फांसी हुई थी वो कब हुई थी? 23 मार्च 1931, है ना, ये डेट भी आपको याद होनी चाहिए, अलग से क्वेश्चन कभी बनाया जा सकता है, 23 मार्च 1931, ठीक है, इस डेट को फांसी हुई थी और सांडर्स की हत्या पर नहीं, लाहौर षड्यंत्र केस चलाया गया था, के वजह से मुकदमा चलाया गया था। अगला देखिए, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में दिल्ली में राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी और सचिंद्र सान्याल, सचिंद्र नाथ सान्याल हैं जो, उनके द्वारा की गई। देखिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में की गई, बिल्कुल सही बात है ये। राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी और सचिंद्र नाथ सान्याल के द्वारा की गई, ये बात भी बिल्कुल सही है, लेकिन ये दिल्ली में नहीं था, इसकी स्थापना दिल्ली में नहीं की गई थी, इसकी स्थापना कानपुर में की गई थी, याद रखिएगा ये पार्ट है ना, कानपुर, ठीक। तो दोनों ही गलत हो गए। अब दोनों गलत हो गए तो आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, समझ पा रहे हैं ना आप लोग, तो आंसर डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़े, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूं हमारे पी टू आई बैच के बारे में। देखिए नया पी टू आई बैच है जो कि 10 अक्टूबर से चालू हो रहा है, याद रखिएगा 10 अक्टूबर से, आपको अगर दिख नहीं रहा हो नीचे तो मैं पढ़ देता हूँ, 10 अक्टूबर से शाम को 6 बजे ये बैच स्टार्ट होने वाला है। अगर आप इसमें 18 महीने में अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो सिल्वर वाला आपको लेना है, अगर आप 30 महीने तक जुड़े रहना चाहते हैं तो गोल्ड वाला लेना है, और अगर आप 42 मंथ तक रहना चाहते हैं तो प्लेटिनम लेना है। तीनों की फीस अगर आप ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करते हैं, याद रखिएगा ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करने पर ही ये फीस आपको मिल पाएगी, तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, याद रखिएगा, है ना। ओम लाइव कोड को याद रखना है, इसका ही ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा सबसे कम प्राइस में अगर आपको एडमिशन चाहिए किसी भी कोर्स में तो आपको ओम लाइव कोड का इस्तेमाल करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। मालदीव, लक्षद्वीप ज्वालामुखी द्वीप के उदाहरण हैं। मॉरिशस हवाई द्वीप प्रवाल द्वीप के उदाहरण हैं। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह एक पर्वतीय द्वीप समूह का उदाहरण है, ठीक है। पर्वतीय द्वीप समूह क्या होते हैं? पर्वतीय द्वीप समूह पर्वत जैसी संरचना हो जाती है जिनकी, ठीक है। तो अगर हम इनमें से आपको बताना है कि कितने स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो जैसा कि मैं पर्वतीय द्वीप समूह के बारे में बोल रहा था, पर्वतीय द्वीप समूह में अंडमान एंड निकोबार की अगर बात करेंगे तो ये बिल्कुल सही बात है कि ये एक पर्वतीय द्वीप का उदाहरण है। क्यों है पर्वतीय द्वीप का? क्योंकि इसकी संरचना है जो पर्वत के आकार की आपको दिखेगी, ठीक है। तो ये वाला सही हो गया।
मालदीव और लक्षद्वीप ज्वालामुखी द्वीप के उदाहरण हैं और मॉरिशस और हवाई द्वीप प्रवाल द्वीप के उदाहरण हैं। ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? ये इसलिए क्योंकि मालदीव और जो लक्षद्वीप हैं वो प्रवाल द्वीप के उदाहरण हैं और मॉरिशस और हवाई द्वीप हैं जो ये ज्वालामुखी द्वीप के उदाहरण हैं। प्रवाल द्वीप क्या होता है? प्रवाल द्वीप मतलब आप समुद्र का एक ऐसा हिस्सा जहाँ दूर कहीं पे शैलो वाटर होगा, दूर है जो, वहां पर प्रवाल भित्तियों, भित्तियां आप समझते हैं ना, प्रवाल एक किसका, जूजेंथले और आपकी जो मूंगा चट्टानें होती है, इनका एक आ, वो एक ये सिम्बायोसिस है, ठीक है, जिसमें कि क्या कलरफुल कौन सी चीज है, कलरफुल आपका जूजेंथले होता है, ठीक है, और वो उसको क्या, जो ये जो आपका प्रवाल है वो उसको क्या दे रहा है, वो कोरल है जो वो उसको रहने की जगह दे रहा है, ठीक है, वो व्हाइट कलर का कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ। इस तरह से जब उनका वो अलग हो जाते हैं तो उससे क्या है, वो इकट्ठे हो जाते हैं, तो इस तरह की एक प्रवाल द्वीप जैसा बन जाता है, एक चट्टानों जैसा बन जाता है, द्वीप के हिसाब का बन जाता है। तो ये एग्जाम्पल आपको कहाँ मिलेंगे, आपका मालदीव्स में और लक्षद्वीप में मिलेगा, ठीक है। तो याद रखिए, कोरल ब्लीचिंग भी आपने पढ़ा होगा, है ना, गर्मी ज़्यादा बढ़ जाती है या पॉल्यूशन ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या है, इनको दोनों का जो रिलेशन है, सिम्बायोसिस, सिम्बायोटिक रिलेशन है, वो टूट जाता है, और जब वो टूट जाता है तो उसकी वजह से ये इनकी आ, मतलब मौत हो जाती है, और फिर उसके बाद जो ये शेल है वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, तो वो नीचे इकट्ठी हो जाती है, ठीक है। चलिए, तो ये हुआ। और इसके अलावा दूसरा ज्वालामुखी द्वीप, ये क्या होता है? ज्वालामुखी द्वीप आप ऐसे समझिए कि लावा निकला नीचे से और फिर उसके बाद वो जमीन के स्तर से, मतलब मैं पानी की बात कर रहा हूँ, पानी के अंदर कई बार क्या होता है कि वो जब क्रस्ट के ऊपर आएगा और पानी का जो इतना लेवल है उसके भी ऊपर आ जाता है कई बार, तो ऐसे द्वीप जो पानी के ऊपर आ गए हैं, ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट के कारण जो पानी के ऊपर तक आ जाते हैं, तो वो कैसे दिखने लगते हैं, आइलैंड जैसे दिखने लगते हैं, है ना, तो वो आपके ज्वालामुखी द्वीप कहलाते हैं। एग्जाम्पल आपका हवाई आइलैंड और आपका ये मॉरिशस, ठीक है, और मालदीव लक्षद्वीप है जो प्रवाल द्वीप, याद रखिएगा। अंडमान निकोबार पर्वतीय द्वीप, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक सही है, दो गलत है, ए आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। आगे बढ़े, लेटराइट मृदाओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। लेटराइट मृदाओं में लौह ऑक्साइड और पोटाश की अधिकता के कारण यह उर्वर मृदाएं होती हैं। इन मृदाओं में नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम कम पाया जाता है, ठीक है, कैल्शियम कम पाया जाता है, नाइट्रोजन, फॉस्फेट, ठीक है, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम, ये तीनों ही चीजें यहाँ पर कम पाई जाती हैं। आपको बताना है कि कौन सा कथन है जो वो सत्य है इसमें, बताइए। देखिए आंसर कर लीजिए कि मुझे एक कमेंट में एक मैसेज मिला है कि आप हट जाया करिए ताकि हम पढ़ लें, बिल्कुल सही बात है, है ना, आप पढ़ लीजिए इसको। और अगर नए लोग जो जुड़ रहे हैं और अच्छा लग रहा है सेशन तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है, अपने जो भी आपके ग्रुप्स में आप लोग जहाँ जहाँ भी ऐड हो वहाँ उनको शेयर कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा रीच इसकी पहुँचाइए। देखिए लेटराइट मृदाओं में लौह ऑक्साइड और पोटाश की अधिकता के कारण यह उर्वर मृदाएं होती हैं, ये स्टेटमेंट गलत है। इसलिए गलत है क्योंकि ये आप जरूर कह सकते हैं कि लौह ऑक्साइड और पोटाश होने के बावजूद भी ये उर्वर नहीं है, ठीक है। लेटराइट होते कौन सी है, आप बस इतना याद रखो, जैसे है ना सिंपल अगर आपको याद रखना है कि लेटराइट मिट्टी सॉइल है जो वो कौन सी है, तो ऐसी सॉइल जहां पर क्या है कि बारिश भी बहुत हो रही है और टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। गोवा वाला रीजन है, ठीक है, वहाँ देखेंगे आप तो गर्मी भी मतलब टेम्परेचर है जो वहाँ पर काफ़ी होता है और टेम्परेचर ज़्यादा होता है लेकिन बारिश भी काफ़ी होती है, तो वहाँ की जो मिट्टी है वो लेटराइट सॉइल होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ये वाला स्टेटमेंट इसलिए गलत हो गया। दूसरा देखेंगे, इन मृदाओं में नाइट्रेट, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम तीनों ही कम पाए जाते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, आंसर बी हो जाएगा इसका। आगे बढ़े, अगला देखिए, निम्नलिखित वनस्पतियों पर विचार करें। देखिए टुंड्रा वेजिटेशन, टुंड्रा वनस्पति, क्या आवाज़ ठीक आ रही है ना? एक तो मुझे मैं एक मेल मिला मुझे जिसमें उन्होंने कहा है कि आपकी वॉइस है जो वो कम है, क्या ऐसा है? अगर वॉइस ठीक है तो एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। देखिए टुंड्रा वेजिटेशन, टाइगा वेजिटेशन और स्टेपीज घास के मैदान, ठीक है। टुंड्रा वनस्पति, टाइगा टाइगा और स्टेपीज, अगर इनकी बात करते हैं तो उपर्युक्त में से कितने वनस्पति एशिया महाद्वीप में पाए जाते हैं? ठीक है, एशिया महा, महाद्वीप में बताइए कितने हैं जो पाए जाते हैं? एशिया की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा, बताइए जल्दी। देखिए टुंड्रा वेजिटेशन, टाइगा और ये ये तीनों ही हैं जो, ये तीनों ही हैं जो वो आपके एशिया में मिल जाएंगे, ठीक है। उत्तरी भाग में आप अगर देखेंगे टुंड्रा वेजिटेशन कौन सी होती है? जो बर्फ से ढकी हुई होती है, ठीक है, एशिया का जो नॉर्दर्न वाला पार्ट है, यहाँ अगर आप देखेंगे तो टुंड्रा वेजिटेशन मिल जाएगी आपको, है ना, लगभग 30 सेंटीमीटर के आसपास बारिश यहाँ पर होती है, ठीक है। अगर आप टाइगा वेजिटेशन की बात करेंगे तो टुंड्रा के जस्ट नीचे, टुंड्रा के जहां पे टुंड्रा खत्म होगा तो टुंड्रा का साउथ वाला पोर्शन, उसके जस्ट नीचे आपको टाइगा वनस्पति मिल जाएंगी, जहां पे शंकुधारी वन होते हैं, ठीक है, शंकुधारी वन वहां पर मिलते हैं, कॉनिकल सॉरी कॉनिफेरस फॉरेस्ट हैं जहां पर वहां पर मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ अगर आप बारिश की बात करेंगे तो लगभग लगभग 25 से 50 सेंटीमीटर तक की बारिश यहाँ पर होती है, ठीक है। और अगर स्टेपीज की बात करेंगे तो इसके साउथ में जहां पर टाइगा का सदर्न पोर्शन है, जहां पर टाइगा खत्म हो रहा होगा, नीचे की तरफ आप जाएंगे तो वहां पर जो मैदानी इलाका है, मैदानी घास है, वहां पर वो किस तरह की घास मिलती है, वहां पर वहां पर स्टेपीज घास के मैदान मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये तीनों ही हैं जो मिलते हैं। यहाँ पे बारिश अगर मैं बताऊं तो लगभग 40 सेंटीमीटर के आसपास होती है, ठीक है। तो ये तीनों यहाँ पे मिलते हैं, सी आंसर हो जाएगा, ठीक। आगे बढ़े, सीबीडी से संबंधित कथनों पर विचार करें। जैव विविधता पर अभिसमय, है ना, कॉन्फ्रेंस ऑन बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, पहले तो आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि सीबीडी किस चीज़ से लिंक है, क्या यूएनएफसीसी से इसका लिंक है, क्या अर्थ समिट के साथ इसका कुछ लिंक है? अगर है तो बताइए जल्दी कमेंट बॉक्स में कि क्या लिंक है, क्या आप जानते हैं सीबीडी के बारे में। इसके प्रमुख लक्ष्य हैं जो उन पर आप वहां वो पूछा गया है कि इसके भाई उद्देश्य कौन कौन से हैं। क्या बोल रहे हैं कि जैव विविधता का संरक्षण उसका उद्देश्य है, जैव विविधता का सतत उपयोग इसका उद्देश्य है, या अनुवांशिक साधनों के उपयोग से प्राप्त होने वाले लाभों का उचित और न्यायसंगत बंटवारा। ठीक, इन तीन लक्ष्यों में कौन कौन से ऐसे लक्ष्य हैं जो आपके सीबीडी के लक्ष्य हैं, बताइए जल्दी। तो अगर इसका आंसर मैं बताऊं आपको तो याद कर लीजिए ये तीनों तो, है ना, ये मेंस में भी आप लिख सकते हैं, ये एज इट इज आप लिख लेना, तीनों ही हैं, ठीक है, ये तीनों ही हैं, इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है, तीनों ही इसके लक्ष्य हैं। मेंस में भी आपको ये बात लिखी जानी चाहिए अगर आप एनवायरनमेंट से संबंधित या क्लाइमेट चेंज से संबंधित, जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी से संबंधित कुछ अगर लिख रहे हैं तो आप सीबीडी का अगर आप जिक्र कर रहे हैं तो उसके लक्ष्य आप जरूर बताएं। ठीक है, यही है, जैव विविधता का संरक्षण करना है, जैव विविधता का सतत उपयोग करना है, और जो भी आपकी अनुवांशिक साधनों से उत्पन्न से उपयोग उपयोग से प्राप्त होने वाले लाभ हैं जो, उनका उचित और न्याय संगत बंटवारा। ठीक है, फेयर एंड इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन सुना होगा आपने, है ना, फेयर एंड इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, ये तीनों हैं इसके, तो तीनों ही हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा आंसर, सी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, संविधान की निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करें। राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी, है ना, बताइए कमेंट बॉक्स में कहां से कहां तक है डीपीएसपी, जल्दी बताइए। अगला देखें, राज्य राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन और राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति, उपर्युक्त में से कितनी विशेषताएं हैं जो वो कनाडा संविधान से ली गई हैं। आपको पता है कि लगभग लगभग 50% के आसपास जो विशेषताएं हैं वो हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया है, बची हुई हैं जो वो हमने अलग अलग संविधानों से ली है। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि इनमें से वो कौन सी हैं जो हमने कनाडा से ली है। ठीक है, बताइए कौन सी है, जल्दी बताइए, बताइए जल्दी। देखिए, अगर मैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्यसभा के मनो सदस्यों का मनोनयन और राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति, इनके बारे में बात कर रहा हूं, तो ये तीनों ही हैं जो वो कहाँ से ली गई हैं बताइए। ये तीनों ही आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से ली है, आयरलैंड से ली गई हैं। ठीक है।
ना कि कनाडा से। तो तीनों ही गलत हो जाएंगी, तो कोई भी नहीं ली गई, यानी कि डी आंसर हो जाएगा। ठीक, याद रखनी है ये सारी जो इसके सोर्स हैं, ठीक है। लक्ष्मीकांत में तो साफ साफ सीधे सीधे दिया है, या कोई भी आप बुक पढ़ते हैं तो वहाँ पे ये दिया ही होगा, ठीक है। तो ये सोर्सेस हैं जो ये इस तरह से क्वेश्चन बना लिया जाता है, कई बार मैच करवा लिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मोटे मोटे आप याद कर लीजिए, है ना, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो वाले आपको याद करने होंगे इसमें, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में आपको मुझे बताना है कि सबसे इंपॉर्टेंट आपको कौन सा ऐसा फीचर लगता है जो कनाडा के संविधान से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पर तो सारे आयरलैंड वाले हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ऐसा कौन सा है जो कनाडाई संविधान से लिया गया है और अभी उसकी भूमिका भी बहुत है, करंट में भी काफी है उसके बारे में चर्चा में, बताइए। चलिए आगे बढ़े। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 से संबंधित कथनों पर विचार करें। यह विद्यालयों में प्रशिक्षित एवं योग्य शिक्षकों शिक्षकों के बारे में है, याद रखिएगा, शिक्षकों की नियुक्ति का प्रावधान करता है। इस अधिनियम में स्कूलों में बुनियादी अवसंरचना की आवश्यकता पर ध्यान केंद्रित किया जाता है, किया गया है। इसमें आर्थिक, सामाजिक व सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के आधार पर भेदभाव के बिना सभी को गुणवत्ता युक्त शिक्षा की अनुशंसा की गई है, है ना। देखिए ये दोनों तो नीचे वाले तो दोनों सही हैं, ये तो आपको पता चल ही रहा होगा, है ना, नीचे वाले तो दोनों सही हैं, है ना। इसमें स्कूलों में बुनियादी अवसंरचना है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है कि भाई स्कूलों की, और इवन दिल्ली मॉडल आप देख रहे हैं वो इसी चीज़ पर ही तो टिका हुआ है ना। उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है जो वो काफ़ी अच्छा किया है, प्लस वहाँ की गुणवत्ता पर काफ़ी ध्यान दिया है ना। तो ये वाला, ये दोनों, तो ये वाला तो फेमस ही हो गया एक तरह से, वर्ल्ड में मॉडल हो गया है, जो कि आप कह सकते हैं, इसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि ये दोनों तो सही है। अब रही बात पहले वाले की, यह विद्यालयों में प्रशिक्षित एवं योग्य शिक्षकों की, शिक्षकों के बारे में कह रहा है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है, बड़ी जनरल सी बात है तो ठीक। तो तीनों ही यहाँ पर सही हो जाएंगे और आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, है ना। किसने गलत कर दिया है वाला, बोलने के कारण हो सकता है आपसे गलत हुआ हो, ठीक है, लेकिन आपको पता था, इसीलिए मैंने कहा कि जब क्वेश्चन आया करे तो पहले पॉज कर दिया करिए अपने हिसाब से, ताकि पढ़ने का तरीके का आप पर कोई असर ना हो, आप अपने हिसाब से उसे पढ़ें और फिर पढ़ करके उसका आंसर लगाएं, ठीक है। चलिए, पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ठीक है। चलिए, लोक अदालत से संबंधित कथनों पर विचार करें। लोक अदालत को सिविल न्यायालय की मान्यता दी गई है और शमनीय आपराधिक प्रकृति के मामले भी इसके अंतर्गत लाए जा सकते हैं। कौन से कथन है जो वो सत्य, बताइए। एक शब्द है बस यहाँ पर, ये वाला, अगर इस शब्द का मतलब पता है तो आप इसको लगा लेंगे, क्योंकि ये तो आपको पता ही है कि लोक अदालत को सिविल न्यायालय की मान्यता दी गई है, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, ये बिल्कुल सही बात है। और लोक अदालत का काम क्या है, जो छोटे मोटे जो केसेस होते हैं, जिसका क्योंकि आपको पता है कि आ, हमारे न्यायालय में बहुत सारे केसेस हैं जो वो पेंडिंग पड़े हैं, तो इसलिए जो छोटे छोटे केसेस होते हैं उनके लिए ये व्यवस्था की गई है। इसके पीछे एक और ये भी तर्क है कि वो जो लोग हैं वो न्यायालय तक नहीं जिनकी पहुंच है उनके लिए ये व्यवस्था है कि लोक अदालत वहाँ पर आएगी और उसमें आप अपनी बात रख सकते हैं। ठीक है, तो इनके पास सिविल कोर्ट की पावर है, ये बिल्कुल सही बात है। अब रही बात शमनीय आपराधिक प्रकृति के मामले, ये क्या होता है? ये वो मामले होते हैं जिनके तहत अगर दोनों पार्टी, मतलब केस कैसा है, आपराधिक केस है, क्रिमिनल केस की बात कर रहा हूँ यहाँ। देखो ये तो पता है आपको कि सिविल न्यायालय की है इनको पावर, लेकिन हम जब क्रिमिनल की बात करते हैं तो क्रिमिनल वाले मामले में अगर दोनों पार्टी एग्री हैं तो उस केस को भी इनके सामने रखा जा सकता है। ठीक है, तो ये पार्ट भी बिल्कुल सही है, तो दोनों ही सही हो गए, तो, तो आंसर हो गया इसका सी। ठीक है, आगे बढ़े। अगला देखिए, न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। किसी फसल के लिए एमएसपी वह कीमत होती है जिस पर सरकार किसानों से फसल खरीदती है। ठीक है, आपको पता है कि एमएसपी के तहत क्या होता है, minimum support price. Minimum support price का मतलब है कि किसान को पहले ही कुछ एक लिस्ट होती है, उसमें बता दिया जाता है कि भाई इन इन फूड ग्रेन्स या ये क्रॉप्स हैं, ये ये फसलें हैं जिनके लिए ये कीमत रहेगी। तो मतलब किसान अपना आश्वस्त हो गया है कि किसान को ये बात पता है कि भाई गेहूं उगाने में फायदा है, क्यों, कोई खरीदे ना खरीदे सरकार तो खरीद ही लेगी मुझसे, और किस रेट में खरीदेगी उनने पहले ही बता दिया है कि दो हज़ार रुपये में क्विंटल के हिसाब से हम खरीदेंगे आपसे। मार्केट में आपको बाईस सौ में बिक रहा है तो बेच दो, अगर नहीं बिक रहा है तो दो हज़ार में तो सरकार लेने को रेडी है। अगर कोई कह रहा है कि मैं अठारह सौ में लूंगा तो मत बेचो, है ना। तो इससे क्या है कि एक सिक्योरिटी है ना, एक सुरक्षा है जो वो किसानों को मिलती है। ठीक, चलिए, प्रत्येक फसल सीजन के दौरान सरकार 25 फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करती है। ठीक है, कितनी फसलों के लिए करती है? 25 फसलों के लिए। कौन करता है? करने वाली बॉडी कौन सी है? सीएसीपी। ठीक है, सीएसीपी इसको करती है, लेकिन कितने फसलों के लिए करती है? 25 के लिए नहीं करती है, 23 फसलों के लिए करती है। ठीक, तो ये वाला गलत हो गया, पहला वाला यहाँ पर सही, दूसरा गलत, तो ए आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, आगे बढ़े। कार्बन संकलन, उपयोग और भंडार सीसीयूएस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सीसीयूएस के में कार्बन डाइऑक्साइड को वायुमंडल में एकत्र करने और भंडारित करने के विकल्पों की पहचान करने के तरीके और प्रौद्योगिकियां शामिल हैं। ठीक है, तरीके और प्रौद्योगिकियां, टेक्नोलॉजी है जो वो इसमें शामिल है। और दूसरा, सीसीयूएस प्रौद्योगिकियों का उपयोग करके कैप्चर की गई कार्बन डाइऑक्साइड को मीथेन और मिथेनॉल जैसी ईंधन के साथ ही इसको रेफ्रिजरेंट और अन्य निर्माण सामग्रियों में परिवर्तित किया जाता है। ठीक है, बताइए कौन सा कथन सत्य है, बताइए। देखिए इसके बारे में अगर आपको जानकारी नहीं हो तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर, देखिए हम यहाँ पर CCUS की अगर हम बात करते हैं तो ओवरऑल कार्बन के उत्सर्जन को रोकने के लिए यहाँ पर एक ये बॉडी है जो कि इस पर ये काम कर रही है। ठीक है, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट अगर हम इसके बारे में कहेंगे तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। काफ़ी इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, बस आपको जो ध्यान रखना है वो ये कि इसका लक्ष्य है जो वो 2030 तक कार्बन के उत्सर्जन को आधा करना। ठीक है, आधा, ये भी स्टेटमेंट बनाया जा सकता है, याद रखिएगा, है ना, आधा करना इसका एक लक्ष्य है। और नॉर्मली आप अगर यूएन में देखते हैं तो हमने क्या लक्ष्य रखा है, हमने 2070 का रखा है ना, 2070 तक नेट जीरो एमिशन करेंगे, लेकिन इसके तहत क्या है 2050 का रखा गया है। ठीक है, 2050 का रखा गया है, तो ये भी याद रखिएगा, दोनों ही सही है, सी आंसर इसका हो जाएगा। आगे बढ़े, लैब ग्रीन डायमंड से संबंधित कथनों पर विचार करें। देखिए lab grow sorry lab grown diamond, ठीक है, लैब ग्रोन डायमंड है जो लैब में जो डायमंड बनाया जाता है उसके बारे में बात हो रही है। लैब ग्रोन हीरे, प्राकृतिक हीरे जो आपके नेचुरल डायमंड्स हैं उनको विकसित करने वाली भूगर्भीय प्रक्रियाओं की नकल करके बनाए जाते हैं। ठीक है, जैसे वहां की होती है वैसे सेम नकल करके इसको बनाया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि दोनों की रासायनिक संरचना और अन्य भौतिक और ऑप्टिकल गुण समान होते हैं, समान नहीं होते हैं। और तीसरा कह रहा है कि लैब ग्रोन हीरे केवल रासायनिक वाष्प जमाव यानी कि सीवीडी केमिकल वेपर डिपोजिशन विधि द्वारा बनाए जाते हैं और भारत में मुख्यतः लैब ग्रोन हीरे उच्च दबाव और उच्च तापमान HPHT विधि द्वारा बनाए जाते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सत्य हैं? अब मैं यहाँ पर रुक जाता हूं, आप लोग आराम से इसको देख लो, पढ़ लो और वापस से सॉल्व करो इसको। ठीक है, देखिए देखिए यहाँ पर पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, है ना, लैब में जो बनाए जाते हैं वो इनकी ही नकल करके बनाए जाते हैं जो आपके नेचुरल हैं उसी विधि को। ठीक है, तो ये वाली जो प्रक्रिया है सेम फॉलो की जाती है, तो ये वाला तो सही हो गया। दूसरे की बात अगर हम करते हैं तो दोनों की रासायनिक संरचना और अन्य भौतिक और ऑप्टिकल गुण है जो वो समान होते हैं। ठीक है, बिल्कुल समान होते हैं, वो प्राकृतिक वाले और लैब ग्रोन वाले समान होते हैं इनके गुण, यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है। ठीक, तो इसकी वजह से ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया। तीसरे की अगर हम बात करें तो मैंने हर बार बोला है कि जब भी केवल शब्द आ जाए सचेत रहना, और वैसे भी अगर इसको आपने ठीक से पढ़ा होगा तो तीस चौथा स्टेटमेंट ही यहाँ पर यह बात बता रहा है कि लैब ग्रोन हीरे केवल जब लिखा है तो दूसरी टेक्नोलॉजी जब मौजूद है तो केवल है जो वो डाउटफुल हो जाता है, अगर पता भी नहीं है तो डाउट वाला सेंस यहाँ पर क्रिएट होता है। ठीक।
जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि ये गलत है, क्योंकि दोनों ही टेक्नोलॉजी है भाई, एच पी एच टी और सी वी डी दोनों से ही बनाया जाता है। और भारत की अगर हम बात करेंगे तो वहां पर मेनली सी वी डी, ठीक है, एच पी एच टी नहीं है, तो इसलिए ये वाला स्टेटमेंट है जो ये भी गलत हो गया। तो तीन यहाँ पर देखिए गलत हो गए और एक सही हुआ, तो आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ए, ए आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है, ए आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ए आंसर। बढ़े आगे, अगला देखिए, और अगले का आंसर बताने से पहले, अच्छा हाँ, आ, मैं कल देख रहा था कि देखिए जो जैसे मैंने ये लास्ट क्वेश्चन पढ़ा तो उसके बाद बच्चे के, के मैसेज आ रहे, सर हमने तो अभी अभी ज्वाइन किया है, तो ये सेशन चलता रहता है, मतलब ये रिकॉर्डेड सेशन होता है, तो ये आपका, आपने अगर बाद में भी ज्वाइन किया है तो उसको आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो बंद हो जाएगा। तो अगर आपको ये बात नहीं पता है तो आ, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी नए लोग जुड़े हैं प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर लास्ट में कर दिए। जितने भी लोग जुड़े हैं ये सारे लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, बहुत कम ही लोग हैं जो वो सेशन को लाइक करते हैं। चलिए, मतलब अगर आपको इससे फ़ायदा हो रहा है तो जेन्युइन सी बात है, है ना, आपको लाइक करना ही है तो कर दिया करिए। हर चीज़ की एक कीमत होती है, यहाँ तो कीमत बहुत सस्ती है ना, तो इसको करिए आप। भीमबेटका रॉक शेल्टर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भीमबेटका रॉक शेल्टर की खोज वी एस वक्कड़कर द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में की की थी, ठीक है। उसके बाद भीमबेटका रॉक शेल्टर अपने लाल और सफेद रंग के प्राग प्राग ऐतिहासिक गुफा चित्र के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और हाल ही में, है ना, हाल ही की घटना ये कि भीमबेटका गुफा आश्रय में सबसे पुराने जीव डिकिनसोनिया के जीवाश्म खोजे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कितने स्टेटमेंट सही है। तो देखिए यहाँ पर ये तीनों ही स्टेटमेंट है जो ये सही है, तीनों ही एक बड़ा इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, ये अभी रिसेंट करंट में भी चल रहा है, तो भीमबेटका से क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, याद रखिएगा भीमबेटका से क्वेश्चन आ सकता है। तो इसका कल्चर वाला जो पार्ट है वो आपको यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन की बात करेंगे तो क्वेश्चन में तीनों स्टेटमेंट सही है, तो सी आंसर इसका हो जाएगा। चलिए, और ये वो स्लाइड है जो आपने सॉल्व किए हैं, वहाँ से मैच कीजिए और बताइए मुझे कि आपका स्कोर क्या रहा, ठीक है। वीडियो को पॉज करके इसको मैच कीजिए और अपना स्कोर है जो वो कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो ये मैं यहाँ टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, और टेलीग्राम को दो तरीके से ज्वाइन कर सकते हैं, एक तो डायरेक्ट स्कैन कर लीजिए, सीधे जुड़ जाएंगे, और इसके अलावा अगर स्कैनर की सुविधा आपके मोबाइल पे नहीं है तो Om Dwivedi study I Q, spelling ठीक डालिएगा, है ना। बहुत लोग कमेंट बॉक्स में पूछते हैं सर टेलीग्राम चैनल क्या है, ये रहा टेलीग्राम चैनल।
Om Dwivedi StudyIQ, ठीक, ये वाला आप डालेंगे, स्पेलिंग अगर ठीक डालेंगे तो आप डायरेक्टली डालेंगे, सिर्फ ये मत डालिए, पूरा डाल दीजिए तो आप वहाँ पे पहुँच जाएंगे और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।